यदि आपकी मेश राशी हैं तो करें ये जरूरी उपाएं। यदि आपकी मेश राशी हैं तो आप के लिए यहां लाल किताब अनुसार कुछ जरूरी सला दी जा रही है। अगनी तक तर्थुप्रदान मेश राशी के कारक, ग्रह, मंगल, सूरी और गुरू हैं। इस राशी का स्वामी मंगल है, मैस लगने की बाधक राशी कुम्भत का बाधक ग्रशनी है, मंगल राशी होने के कारण इसका पक्का घर तीसरा और आठवा माना गया है, मंगल लेक और मंगल बद होता है, मंगल बद, बद का अर्थ खराब या अशूप, मंगल अशूप होत तब इसे मांगलिक दोश माना जाता है लेकिन लाल किताब के अनुसर मंगल का संबंद रक्त से माना गया है रक्त या सुभाव खराब है तो मंगल खराब होगा मंगल बद के रोग मैशराशी के जातक का मंगल बद है तो मंगल से संबंदित बिमारियों में पेट के रोग हैजा, पित, भगंदर, खोड़ा, नासुर और आमाशे से संबंदित समस्याएं होने लगती है मांशी क्रोगों में अतिक्रोध, विक्षिप्ता, चिड़़ापन, तनाव और अनिंद्रा आधी होते हैं साउधानी, किसी से मुफ्त में कुछ लेंगे तो बरकत जाती रहेगी भाई और पिता से जगडा न करें, क्रोध से बचें, गमंड, अहंकार, बदजुवानी और आपराधिक प्रवत्ती से दूर रहें दक्षिन और शेर्मों की मकान में न रहें, जहां रोज भट्ती जलती हो, वहां भी न रहें मास, मटन, चिकन, अंडा और मचली खाने से बचें, उपाए, अपने बच्चों को जन्म दिवस पर नमकीन वस्तुएं बाटें, महमानों को मिठाई जरूर खिलाएं, विदवाओं की निश्वार्थ मदद करें, हमेशा अपनों से बड़ों का सम्मान करें, और उनसे आश शिर्वात लेते रहें, तभी कभी गुलावी या लाल चादर पर सोएं, पीला वस्त लावदायक है, चादर भी पीले रंग की ही रखें, काले और नीले रंग से दूर रहें, आसमनी रंग का उप्योग कर सकते हैं, हात और दांट हमेशा साफ रखने का सुनिश्चित करें प्रति दिल हनुमान 40 पढ़ें, मसुर की दाल बहते जल में प्रवाहित करें या मंदिर में दान करें, सफे दरंग का सुर्मा आखों में लगाएं